नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो है UDC के बारे में, UNIVERSAL DECIMAL CLASSIFICATION। जैसा कि हम पहले भी एक वीडियो देख चुके हैं UDC में क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं, तो ये वीडियो जो है इसमें एक EXAMPLE लिया है डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। इस वीडियो में आज आप देखने वाले हैं मेन टेबल की बात करेंगे, कॉमन ऑक्सिलरीज और एक EXAMPLE है जिसका हमने डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन लिया है। डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन में बेसिकली आप लोग ये जानेंगे कि हमारा अप्रोच जो क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आता है UDC के बारे में, उसको हमें कैसे सॉल्व करना है। UDC जो है डेवलप किया था बेल्जियन बाइब्लियोग्राफर ने, PAUL OTLET और HENRY LA FONTAINE। ये आपकी स्क्रीन पर अभी आपको दिखाई दे रहा होगा स्ट्रक्चर है मेन टेबल का। तो UDC में PAUL OTLET ने क्या है, क्लास नंबर ज़ीरो से लेकर नाइन तक क्लास डिवाइड किया हुआ है। जैसे आप देख सकते हैं ज़ीरो पर generalities, methodology, documentation, organisation, information sector है, वन पे फिलोसफी, साइकोलॉजी, दो क्लास नंबर होता है रिलीजन और थियोलॉजी का, तीन होता है social sciences, law, government etcetera, fourth को वैकेंट रखा गया है लेटेस्ट एडिशन में, फिफ्थ को मैथमेटिक्स एंड नेचुरल साइंसेज, छः को अप्लाइड साइंसेज, मेडिसिन और टेक्नोलॉजी, सेवन्थ को the arts, recreation, entertainment, sport, eight को लैंग्वेज, लिंग्विस्टिक, लिटरेचर, नौ को ज्योग्राफी, बायोग्राफी, हिस्ट्री। मैं ये टेबल रिपीट इसलिए करता हूँ ताकि आप ज़ीरो से नाइन तक क्लास नंबर जब बार बार सुनेंगे तो मेन क्लासेस आपको कुछ ना कुछ याद रह जाएंगी। और यही वो मेन टेबल है जिससे हमारे क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन होता है उसके हम शुरुआत करते हैं। आइए बात करते हैं कॉमन ऑक्सिलरीज के बारे में। ये टेबल आपके सामने है जिसमें लिखा हुआ है कॉमन ऑक्सिलरी साइंस। इसमें आप चिन्ह देखेंगे लेफ्ट साइड में तो प्लस है कोऑर्डिनेशन स्लैश एक्सटेंशन के लिए, कॉलन लगता है रिलेशंस के लिए, square bracket sub grouping and double colon है ऑर्डर फिक्सिंग के लिए, स्टार है नॉन UDC नोटेशन के लिए और बाकी है स्पेशल ऑक्सिलरी सब डिविजन्स। तो कॉमन ऑक्सिलरी साइंस हम वहाँ लगाते हैं जहाँ हम दो शब्दों के बीच में, ऑक्सिलरीज के बीच में कोई रिलेशन हम स्थापित करते हैं, कोई एक्सटेंशन है, किन्हीं दो शब्दों को हम ग्रुप कर रहे हैं, उनका ऑर्डर फिक्स कर रहे हैं, तो उन सब चीज़ के लिए हम यूज़ करते हैं साइंस कॉमन ऑक्सिलरीज का। और अगली टेबल में आप देखें तो कॉमन ऑक्सिलरी TABLES हैं। अगर हमारे प्रश्न में कोई शब्द है जो लैंग्वेज की फॉर्म में है या डॉक्यूमेंट का कोई फॉर्म है या place, nationality, time, point of view से बात कर रहे हैं, तो हम उन शब्दों को चुनेंगे इन टेबल से, लेकिन उन शब्दों के लिए हम इन चिन्हों का इस्तेमाल भी करेंगे ताकि जब हम आंसर निकालेंगे तो जहां अगर हमारा इक्वल हमने लिखा है इक्वल, तो उसका मतलब है कि ये लैंग्वेज फॉर्म के लिए हमने लिया हुआ है, ये टेबल से निकाला गया है, इसका साइन ये है। लेकिन जो कॉमन ऑक्सिलरीज के साइंस हैं वो होते हैं जो हम दो शब्दों के बीच में रिलेशन डेवलप करते हैं।
तो आज हम एग्जांपल लेने वाले हैं। टाइटल है बुक का travel between India and Sri Lanka. तो हम देखेंगे कि हमारा अप्रोच UDC में इसको क्लासीफाई करने का कैसा रहने वाला है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि UDC का जो आप पीडीएफ फाइल है ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं, नॉट फॉर कमर्शियल पर्पस, वो कॉपीराइटेड होता है, लेकिन आप अगर सर्च करेंगे गूगल पे UDC पीडीएफ 1961 रिवाइज्ड एडिशन तो आपको मिल जाएगा। तो उसी बुक से ही हम इसको सॉल्व करके मैं जो स्क्रीनशॉट लिया है मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे टाइटल है हमारा travel between India and Sri Lanka, जिसमें कीवर्ड्स हैं, आप देखेंगे तो ट्रैवल है, इंडिया है और श्रीलंका है। जो ऑक्सिलरी चीज़ें हैं एंड और या बिटवीन वगैरह, उनको हम लोग अभी साइड में रखते हैं। तो हमें तीन कीवर्ड मिले, ट्रैवल, इंडिया, श्रीलंका। इसमें हम देखेंगे कि मेन क्लास क्या होगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने लिखा है मेन क्लास नाइन। तो ये नाइन कहाँ से मिला? अभी हमने एक टेबल देखी थी ज़ीरो से लेकर नाइन तक, लेकिन ये नाइन ही क्यों लिखा हमने? क्योंकि ट्रैवल जो है इंडिया और श्रीलंका तो जगह के नाम हो गए, तो ये हमें मिल सकते हैं किसमें? ऑक्सिलरीज प्लेस वाले में। लेकिन ट्रैवल जो है, ट्रैवलिंग, वो किससे रिलेटेड है? तो इस बुक में जब आप नज़र डालेंगे तो मेन क्लास आपको नाइन मिलेगा। देखिए आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, नाइन में क्या है? ज्योग्राफी, बायोग्राफी और हिस्ट्री। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे ट्रैवल आपको डायरेक्ट तो नहीं मिलेगा, लेकिन आप अपने दिमाग से सोचेंगे अगर इंटेलेक्चुअल लेवल पे जाकर, तो बाकी जो क्लासेस हैं उनमें ये सब कहीं नहीं फॉलो होता है। तो ज्योग्राफी हो गया जैसे, तो ट्रैवलिंग कहीं ना कहीं ज्योग्राफी का पार्ट है, तो हम उसमें जाएंगे तो मेन क्लास हमें नाइन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमने अभी देखा पिछले स्लाइड में कि ट्रैवल के लिए हमने मेन क्लास सर्च कर लिया था। अभी हमको क्या है, कोड सर्च करना है। ट्रैवल तो हो गया इंडिया और श्रीलंका के लिए, तो ट्रैवल का हमने केवल मेन क्लास ही ढूंढा था। अभी ट्रैवल शब्द के लिए हम क्या करेंगे, देखिए आप स्क्रीन पर, कोड फॉर ट्रैवल के लिए हम जाएंगे पहले मेन क्लास नाइन में, उसके बाद हम उसका सब डिवीज़न जो है सर्च करेंगे जहाँ पे हमको ट्रैवल शब्द मिले। तो सब डिवीज़न ऑफ नाइन में गए, नाइन में जाके हमको नाइन वन मिला, उसके आगे नाइन वन ज़ीरो। ये मैं दिखाता हूँ आपको, स्क्रीनशॉट है मेरे पास, तो आप ये समझ पाएंगे कि हम ट्रैवल का जो हमने मेन क्लास डिसाइड किया था ज्योग्राफी, उसके अंदर भी सर्च करते हुए जब हम सब डिवीजन्स को एक्सप्लोर करेंगे तो किस प्रकार से हम लोग ट्रैवल पे पहुंचते हैं। ये देखिए, ये स्क्रीनशॉट है। जब आप जाएंगे मेन क्लास नाइन में, UDC का जो 1961 का एडिशन है, तो आप ऊपर देखिए नाइन ज्योग्राफी, ज्योग्राफी लिखा हुआ है, बायोग्राफी है, हिस्ट्री है। यहाँ तक हम पहुँच जाते हैं, ये हमारा पहला स्टेप हुआ। उसके बाद थोड़ा सा और नीचे हम लोग सर्च करेंगे तो हमको दिखाई पड़ता है कोड नाइन वन। तो यहाँ पे नाइन तो उसका इनिशियल हो गया, लेकिन नाइन वन हो गया ज्योग्राफी एक्सप्लोरेशन एंड ट्रैवल के लिए। तो ट्रैवल शब्द तो यहाँ पर है, लेकिन ये कंप्लीट अभी इंडिपेंडेंट नहीं है ट्रैवल। यहाँ पे ज्योग्राफी भी है, एक्सप्लोरेशन भी है, उसके लिए मेन क्लास हो गया नाइन नाइन वन। तो नाइन से हम नाइन वन पहुँचे। उसके बाद थोड़ा और नीचे अगर हम लेफ्ट साइड में देखेंगे तो हमें दिखाई पड़ता है एक वर्ड नाइन वन ज़ीरो, यानी कि तीसरा डिजिट इसमें ज़ीरो आया। तो ये किस चीज़ के लिए इस्तेमाल हुआ, इसमें देखिए जनरल स्टडीज़ लिखा है, अकाउंट्स ऑफ ट्रेवल्स, एक्सपीडिशंस है, वॉयेजेस हैं, एक्सप्लोरेशन एंड डिस्कवरी। बट यहाँ भी ट्रैवल या उससे रिलेटेड शब्द इंडिपेंडेंट नहीं है, मतलब नाइन वन ज़ीरो जो है इन सब के ग्रुप में को हम नाइन वन ज़ीरो में ले जाते हैं। तो हम इसका भी सब डिवीज़न यानी कि नाइन में गए, नाइन में देखा सब डिवीज़न तो नाइन वन मिला, नाइन वन के भी अंदर गए तो नाइन वन ज़ीरो हमने देखा ट्रेवल्स तो लिखा हुआ है। तो फर्दर हम एक स्टेप और आगे चलेंगे तो आप देखिए नाइन वन ज़ीरो के बाद पॉइंट फोर लिखा है, जिसमें लिखा है expeditions, voyages, travels, general accounts. General accounts का मतलब है यहाँ पे सामान्य, तो जो भी एक्सपीडिशंस वर्ड होगा या वॉयेजेस होगा या ट्रैवल होगा, तो ये हमारा जो है एग्जैक्ट वर्ड ट्रैवल जो इंडिपेंडेंट फॉर्म में हमको मिलता है वो है नाइन वन ज़ीरो पॉइंट फोर। तो हम ये मान सकते हैं कि हमारा जो ट्रैवल का UDC में कोड दिया हुआ है वो हो गया नाइन वन ज़ीरो पॉइंट फोर। तो यहाँ पर हमारा पहले स्टेप का हमने पूरा सॉल्व किया जो हमें ट्रैवल का कोड मिल गया। अब हमको जाना है इंडिया और श्रीलंका के लिए। तो हमारा अगला टास्क हुआ, हमें सर्च करना है कोड किसके लिए, इंडिया और श्रीलंका। तो अब इंडिया और श्रीलंका दोनों कंट्रीज़ के नाम है, तो अब हम इस्तेमाल करेंगे कॉमन ऑक्सिलरीज ऑफ प्लेस, जो मैंने टेबल आपको शुरू में दिखाई थी। तो प्लेस की कॉमन ऑक्सिलरीज टेबल में जाएंगे। तो उसमें जाने के बाद देखिए ऐसा स्क्रीनशॉट है, ये लिखा हुआ है स्मॉल में ब्रैकेट के अंदर common auxiliaries of place one to nine है, यानी यहाँ पर हमको सर्च करना है कि हमारा कोड इंडिया और श्रीलंका के लिए क्या है। तो यहाँ पे आप जब जाएंगे तो सर्च करने के बाद आप देखेंगे कि इंडिया रिपब्लिक लिखा है जिसका कोड है फाइव फोर ज़ीरो, और ऐसे ही आप सर्च करेंगे तो आपको मिलेगा फाइव फोर एट पॉइंट सेवन पे सिलोन सिंगला। तो इस एडिशन में जो है श्रीलंका का जो अर्लियर नाम था वो सिलोन के नाम से जाना जाता था, तो उसके लिए कोड हमें मिला five four eight dot seven for Sri Lanka and five four zero for India Republic के लिए। तो दोस्तों अभी जो हमने कोड सर्च किए हैं हमें तीन कोड मिले हैं। ट्रैवल के लिए नाइन वन ज़ीरो पॉइंट फोर मिल गया, इंडिया के लिए ये ब्रैकेट हमने इस्तेमाल किया है किस लिए, क्योंकि ये कॉमन ऑक्सिलरीज ऑफ प्लेस को हम ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं। इंडिया के लिए फाइव फोर ज़ीरो, श्रीलंका के लिए फाइव फोर एट डॉट सेवन। तो अब इन कोड्स को लिखना कैसे है, आप देखें travel between India and Sri Lanka. तो जो सबसे कॉमन सेंस होता है, जो लॉजिकल होता है, उसी फॉर्म में हमको लिखना है। तो मैंने इनके नीचे कोड लिखा जो हमने सर्च किया अभी तक स्टेप बाय स्टेप अप्रोच करते हुए। ट्रैवल के नीचे है nine one zero dot four, India के नीचे फाइव फोर ज़ीरो ब्रैकेट में, श्रीलंका के नीचे फाइव फोर एट डॉट सेवन। अब आप देखेंगे इसमें एक शब्द है जैसे एंड दिया हुआ है। तो एंड जो मैंने पहली टेबल देखी थी, दिखाई थी आपको, जिसमें था कि साइन कौन सा इस्तेमाल करते हैं कॉमन ऑक्सिलरीज के लिए, साइन भी दिए हुए हैं।
तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में हम रिलेशन का साइन, दोनों जो है इंडिया और श्रीलंका के बीच में हम कॉलन का इस्तेमाल कर सकते हैं, या हम इंडिया श्रीलंका बोले, श्रीलंका इंडिया बोले, प्लेसेस तो वही रहेंगे। तो हमारा जो कोड बन के आएगा फाइनल वो कैसे बनेगा देखिए आप, 910.4, तो वो दोनों अलग अलग ब्रैकेट में थे तो इसलिए हमने उसको सिंगल ब्रैकेट करने के लिए इससे ये पता लग गया कि ये दोनों ब्रैकेट में लिखे हैं तो कॉमन ऑक्सिलरी ऑफ प्लेस हैं, जिसमें 540 इंडिया को दर्शाता है, और कॉलन लगा दिया तो रिलेशन हम दोनों के बीच में कि एंड शब्द के लिए हमने कॉलन का इस्तेमाल किया है 548.7। तो हमारा फाइनल कोड यही बन गया nine one zero dot four bracket start five four zero colon five four eight dot seven bracket close. Thanks for learning, keep learning, keep growing. Please share, subscribe, like and comment. और दोस्तों प्लीज़ अगर आपको कंटेंट समझ में आ रहा हो तो आप कमेंट करिए, और नहीं भी समझ में आ रहा हो, कोई डाउट हो या कोई क्वेश्चन हो आपके असाइनमेंट एग्जाम से रिलेटेड, तो प्लीज़ कमेंट करना ना छोड़िए, और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।